नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। बड़ी खबर सामने आ रही है, पटना में सीएम के कॉर्केट पर पथराव, तीन चार गाड़ियों का शीशा टूटा, काफिले में नहीं थे Nitish Kumar. वहीं बिहार में जंगल राज रिटर्न्स का दावा करने वाले विपक्ष को नीतीश सरकार ने दिया जवाब। यूपीआई पेमेंट पर चार्ज लगाने का कोई इरादा नहीं, वित्त मंत्रालय ने जारी किया बयान। तो आइए आगे बिहार के इसी तरह के तमाम बड़ी खबरों के बारे में बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दीजिएगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर पूछे। बड़ी खबर, पटना में सीएम नीतीश के कारकेड पर पथराव, तीन चार गाड़ियों का शीशा टूटा, काफिले में नहीं थे Nitish Kumar. जी हां, पटना में रविवार को सीएम के कारकेड पर पथराव हुआ है। गनीमत रही कि काफिले में मुख्यमंत्री Nitish Kumar मौजूद नहीं थे। काफिले में मौजूद तीन चार गाड़ियों के शीशे टूट गए। मामला गौरीचक थाना के सहयोगी गांव के पास का है। दरअसल सोमवार को सीएम गया में जाएंगे, वहां सूखा पर मीटिंग और रबर डैम का निरीक्षण करेंगे। इसी वजह से कॉर्केट गया जा रहा था। सोहगी गांव का एक युवक दो तीन दिनों से लापता था। कल युवक का लाश मिला, जिस कारण परिजन सोहगी मोड़ मेन रोड पर शव रखकर विरोध कर रहे थे। इसी दौरान कॉर्गेट उस रास्ते से गुजरने लगा। इससे गुस्साए ग्रामीणों ने काफिले पर पथराव कर दिया। घटना में कुछ लोगों को चोट लगने की भी सूचना मिली है। बड़ी खबर, यूपीआई पेमेंट पर चार्ज लगाने का कोई इरादा नहीं, वित्त मंत्रालय ने जारी किया बयान। जी हाँ, वित्त मंत्रालय ने साफ किया है कि उनका यूपीआई के जरिए होने वाले पेमेंट पर किसी तरह का चार्ज लगाने का कोई इरादा नहीं है। दरअसल मीडिया में यह खबर चल रही थी कि आरबीआई एक नए प्रस्ताव पर गौर कर रहा है, जिसके तहत यूपीआई पेमेंट करने वाले कस्टमर से कुछ चार्ज वसूला जाएगा, यानी ये पेमेंट पूरी तरह मुफ्त नहीं रहेगी। इसी पर सफाई देते हुए वित्त मंत्रालय ने बयान जारी करते हुए कहा कि सरकार यूपीआई सर्विसेज पर किसी तरह का चार्ज वसूलने के बारे में नहीं सोच रही है। इसकी जो भी लागत आती है उसकी भरपाई सर्विस प्रोवाइडर दूसरे तरीकों से करेंगे। अगली बड़ी खबर, किडनी ट्रांसप्लांट के लिए सिंगापुर जाएंगे Lalu Yadav, परिवार के आपसी सहमति के बाद फैसला। जी हाँ, बड़ी खबर आरजेडी अध्यक्ष Lalu Yadav को लेकर आ रही है। आरजेडी अध्यक्ष बहुत जल्द ही किडनी ट्रांसप्लांट के लिए सिंगापुर जाएंगे। परिवार के लोगों के बीच आपसी सहमति के बाद यह बड़ा फैसला लिया गया है। जल्द से जल्द उन्हें सिंगापुर भेजने की तैयारी हो रही है। Lalu Yadav के इलाज कर रहे डॉक्टर से परामर्श और परिवार के सदस्यों की सहमति के बाद यह फैसला किया गया है। बड़ी खबर, पटना समेत बीस जिलों में भारी बारिश का अलर्ट, तेज हवा के साथ आकाशीय बिजली गिरने की भी संभावना। जी हां, बिहार के बीस जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। पटना में बारिश का दौर जारी है। इसके साथ ही अगले 24 घंटे में तेज हवा और आकाशीय बिजली की भी संभावना जताई गई है। इधर भोजपुर और पटना में गंगा नदी उफान पर है। गंगा खतरे के निशान के पास पहुंच गई है। पिछले दो दिनों से मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे तक बिहार के कई जिलों में बारिश की संभावना जताई है।
मौसम विभाग लोगों को सावधान और सतर्क रहने की सलाह दी है। जानकारी के लिए बता दें कि मौसम विभाग ने बिहार में वज्रपात को लेकर भी अलर्ट जारी किया है। बिहार के राजधानी पटना सहित बक्सर, rohtas, kaimur, भोजपुर, औरंगाबाद, supaul, kishanganj, भागलपुर, अररिया, बांका और Jamui जिले में तेज बारिश के साथ वज्रपात की संभावना भी जताई गई है। अब सात दिनों में मिलेगा चरित्र प्रमाण पत्र, देरी पर सरकार सख्त, उठाया गया यह कदम। जी हाँ, बिहार में अब आम लोगों को चरित्र प्रमाण पत्र जारी करने में देरी करने या अटकाने वाले पदाधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। पुलिस महकमे से जुड़ी एससीआरबी के डीआईजी को इसकी समुचित मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी सौंपी गई है। साथ ही पुलिस मुख्यालय ने इसे लेकर सभी जिलों को सख्त निर्देश भी जारी किया है। साथ ही थाना स्तर पर इस आदेश का पालन पूरी शिद्दत से करने के लिए कहा गया है। सूबे में चरित्र प्रमाण पत्र की सेवा को आरटीपीएस में शामिल किया गया है। इसमें निर्धारित समय सीमा सात के अंदर आवेदक को प्रदान करना देना है, परंतु थाना समेत अन्य स्तर के पदाधिकारियों और कर्मियों की लापरवाही के कारण ये सूचनाएं समय पर नहीं मिल पाती है। इस मसले के समाधान को लेकर गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव चैतन्य प्रसाद, सचिव जितेंद्र श्रीवास्तव, विशेष सचिव विकास वैभव समेत अन्य अधिकारियों की एक विशेष समीक्षा बैठक हुई थी। इसके बाद सभी जिला को यह निर्देश दिया गया कि वे चरित्र प्रमाण पत्र जारी करने में देरी करने के लिए दोषी पदाधिकारी या कर्मियों को चिन्हित करें और उनके खिलाफ कार्रवाई करें। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में अब तक चरित्र प्रमाण पत्र बनवाने के लिए नौ लाख संतावन हजार आवेदन प्राप्त हो चुके हैं, जिसमें से करीब दो लाख सड़सठ हजार लंबित है। बड़ी खबर, बिहार के कृषि मंत्री सुधाकर सिंह पर चावल घोटाले का आरोप, सुशील मोदी ने बोला बड़ा हमला। जी हाँ, बिहार के नई महागठबंधन सरकार के मंत्री लगातार प्रमुख विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी के निशाने पर है। भाजपा एक एक कर सरकार में शामिल राजद कोड़े के मंत्रियों के खिलाफ मोर्चा खोल रही है। भाजपा के नेता राजद कोड़े के मंत्रियों पर दर्ज आपराधिक मामलों को गिना रहे हैं। अब भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सदस्य सुशील मोदी ने बिहार के कृषि मंत्री सुधाकर सिंह पर बड़ा आरोप लगाया है। सुशील मोदी ने प्रेस वार्ता में कहा कि 2013 में वर्तमान कृषि मंत्री kaimur जिले के रामगढ़ थाने में पाँच दशमलव इकतीस करोड़ रुपए के चावल घोटाले का केस दर्ज है। वर्तमान में सरकार का ब्याज समेत 12 करोड़ रुपए से अधिक बकाया है। इसके लिए सुधाकर सिंह को जेल भी जाना पड़ा था। राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalu Yadav ने दो बेटे और प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने अपने बेटे को मंत्री बना दिया। बड़ी खबर, बिहार में जंगल राज रिटर्न्स का दावा करने वाले विपक्ष को नीतीश सरकार ने दिया जवाब। जी हां, बिहार में JDU आरजेडी वाले महागठबंधन की नई सरकार बनने के बाद से बीजेपी लगातार कर रही कि राज्य में एक बार फिर जंगल राज लौट आया है। इसे लेकर नीतीश सरकार ने भी अब विपक्ष पर पलटवार किया है। JDU के वरिष्ठ नेता वित्त एवं वाणिज्यिक कर मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि कल तक जो JDU के साथ सरकार में थे और पुलिस की उपलब्धियों को सराहना करते थे, अचानक सत्ता से बाहर होने के बाद बिहार में उन्हें जंगल राज दिखाई देने लगा है। यह पुलिस की कार्यशैली में फर्क का नहीं बल्कि उनकी मानसिकता में आए बदलाव का परिचायक है।
बड़ी खबर, मिथिलांचल मखाना को मिला GI tag, खुशी से झूम उठा मिथिलांचल। जी हाँ, केंद्र सरकार ने Mithila Makhana को जियोग्राफिकल इंडिकेशन यानी कि GI tag से सम्मानित किया है। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने ट्वीट करके कहा कि Mithila Makhana GI tag में पंजीकृत हो गया है। इससे मिथिला क्षेत्र के पाँच लाख किसानों को लाभ मिलेगा और कमाई भी अधिक हो सकेगी। बता दें कि मिथिला के मखाना को Mithila Makhana नाम से GI tag मिलने की सूचना से लोगों में हर्ष है। शनिवार को सोशल मीडिया पर यह खबर फैलते ही लोग एक दूसरे को फोन कर इसकी जानकारी लेने लगे। मिथिला के लोगों को लंबे समय से इसका इंतजार था। बड़ी खबर, बीजेपी में रहो तो मंगल, हट जाओ तो जंगल, उपेंद्र कुशवाहा बोले नीतीश कुमार को पीएम कैंडिडेट बनवाना मिशन। जी हां, महागठबंधन सरकार के गठन के बाद पार्टी से नाराजगी की हो रही चर्चा के बीच पूर्व केंद्रीय मंत्री और JDU के संसदीय बोर्ड के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने कल बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि मंत्री बनने में पहले भी मेरी कोई रुचि नहीं थी, न अभी और न ही भविष्य में रहेगी। अपनी बातों को दोहराते हुए उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि आप लोग कागज में लिख कर रख लीजिए, हमें बिहार में मंत्री नहीं बनना है। बिहार में मंत्री बनना मेरे लिए अपमान की बात है। वहीं उपेंद्र कुशवाहा ने बीजेपी के जंगल राज के आरोप पर पलटवार करते हुए कहा कि बीजेपी के लोगों के साथ यही दिक्कत है, उनके साथ रहो तो मंगल और उनसे हटते ही जंगल हो जाता है। उन्होंने कहा कि बीते दिनों ही पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा था कि इस देश में कोई समाजवादी नेता बचा है तो वह नीतीश कुमार। जैसे ही गठबंधन बदला नीतीश कुमार खराब हो गए। वहीं नीतीश तेजस्वी की सरकार गठन के समय बिहार से गायब होने की चर्चा का जवाब देते हुए उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि मैं कहीं गायब नहीं हुआ था। शपथ ग्रहण समारोह से दस दिन पहले ही हमारा कार्यक्रम परिवार के साथ कहीं और जाने का बन चुका था। बड़ी खबर, सड़सठवीं BPSSC पेपर लीक मामले में सबसे पहले लीक पेपर पाने वाला कपिल देव गिरफ्तार, प्रश्न सी सेट स्कैन कर व्हाट्सएप से भेजा था। जी हां, BPSSC की सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के प्रश्न पत्र लीक मामले में एक और गिरफ्तारी हुई है। बिहार सरकार की जांच एजेंसी आर्थिक अपराध इकाई ने एक और अभियुक्त गया जिले के कपिल देव डे को झारखंड के चंदनक्यारी इलाके से गिरफ्तार किया है। उसके पास से कई मोबाइल फोन के साथ ही फर्जी आधार व वोटर कार्ड भी मिला है। इस आधार कार्ड व फोटो कपिल देव का है, लेकिन पता ग्वालियर के किसी आनंद कुमार का है। वोटर कार्ड patna के अंशुराज और गया के देवा जाट के नाम से है, जिस पर फोटो कपिल देव का ही है। जानकारी के मुताबिक कपिल देव वही पहला व्यक्ति है जिसे गया जिले के डेल्हा स्थित रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज के प्राचार्य व केंद्राध्यक्ष शक्ति कुमार ने डाक स्कैनर मोबाइल ऐप से BPSC परीक्षा का प्रश्न पत्र सी सेट स्कैन कर व्हाट्सएप से भेजा था और प्रश्न पत्र लीक किया गया था। बड़ी खबर, 23 अगस्त को होगी बीजेपी विधानमंडल दल की बैठक, नेता प्रतिपक्ष का होगा चुनाव। जी हां, बिहार बीजेपी ने आने वाले 23 अगस्त को विधानमंडल दल की बैठक बुलाई है। इस बैठक में बीजेपी के तमाम विधायक और विधान पार्षद शामिल होंगे। विधानमंडल दल की होने वाली इस बैठक में बिहार विधानसभा के विपक्ष के नेता और विधान परिषद के लिए नेता प्रतिपक्ष चुना जाएगा। इधर आरजेडी ने भी 23 अगस्त को ही विधानमंडल दल की बैठक बुलाई है।
आरजेडी की तरफ से 10 सर्कुलर रोड राबड़ी आवास पर शाम सात बजे विधानमंडल दल की बैठक बुलाई गई है। इस बैठक में पार्टी के सभी विधायक और पदाधिकारी शामिल होंगे। इस बैठक की अध्यक्षता तेजस्वी यादव करेंगे। आरजेडी की सत्ता में वापसी विपक्षी एकता के लिए अच्छी बात, तेजस्वी यादव बोले सीएम नीतीश प्रधानमंत्री के मजबूत कैंडिडेट। जी हां, बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री पद का मजबूत उम्मीदवार बताया है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार साल 2024 में विपक्ष की ओर से प्रधानमंत्री पद की दौड़ में मजबूत उम्मीदवार के रूप में उभर सकते हैं। अगर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को विपक्ष की ओर से संयुक्त उम्मीदवार बनाया जाता है तो वह मजबूत उम्मीदवार हो सकते हैं। तेजस्वी ने बताया कि जनता में उनकी एक साख बनी हुई है, उनके पास लंबा राजनीतिक अनुभव भी है। वह डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने यह भी कहा कि आरजेडी की सत्ता में वापसी विपक्षी एकता के लिए एक अच्छी बात है। डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव का कहना है कि अगले लोकसभा चुनाव में नीतीश कुमार को एकजुट विपक्ष का चेहरा मानने पर सवाल तब से कई बार पूछा जा चुका है, मगर नीतीश कुमार ने बीते कुछ दिनों पहले ही साफ तौर पर कहा है कि वह लड़ाई पर विचार नहीं कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मेरे दिल में ऐसा कोई बात नहीं है, लेकिन उन्होंने इस बात को दोहराया है कि वे विपक्षी दलों को एकजुट देखना चाहेंगे। बड़ी खबर, यूपी जैसा ऑपरेशन बिहार में चलाएगी बीजेपी। 2019 के लोकसभा चुनाव में बुआ भतीजा साथ थे, अब सामने चाचा भतीजा पर मुश्किलें वहां से ज्यादा। जी हां, 12 जनवरी 2019 उत्तर प्रदेश में बीजेपी के खिलाफ महागठबंधन का ऐलान हुआ। इस गठबंधन में सपा बसपा आरएलडी शामिल थी। कांग्रेस ने अलग राह चुनी। बुआ और भतीजा की जोड़ी ने अपने बड़े वोट बैंक के सहारे एनडीए को मात देने के लिए हुकार भरी। बीजेपी नई रणनीति से उतरी, छोटे मोटे दलों से समझौते किए, जातियों और बसपा सपा कांग्रेस पार्टी के नेताओं को अपने पाले में किया। रिजल्ट आया एनडीए चौसठ, बहुजन दस, एसपी पाँच और कांग्रेस एक। वहीं अब 9 अगस्त 2022 को बीजेपी से अलग होकर नीतीश कुमार महागठबंधन में शामिल हो गए हैं। बीजेपी सत्ता से बाहर हो गई है। अगले दिन नीतीश ने सीएम पद की शपथ ली और आरजेडी के तेजस्वी यादव डिप्टी सीएम बने। अब यहाँ चाचा और भतीजे की जोड़ी बन गई है। इस जोड़ी ने 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को टक्कर देने की हुंकार भरी है। साथ में कांग्रेस हम लेफ्ट पार्टियां है। बड़ी खबर, पटना में 20 से 30 साल के युवा सबसे अधिक कोरोना संक्रमित। जी हां, पटना जिले में कोरोना के चौथी लहर के संक्रमण का सबसे अधिक असर युवाओं पर हुआ है। सबसे अधिक छत्तीस प्रतिशत संक्रमण 20 से 30 आयु वर्ग के युवाओं में हुआ है। ये सभी युवक कॉलेज, नौकरी, बिजनेस आदि कामकाजी ग्रुप के हैं। बीते पचास दिन के आंकड़ों में 1801 ऐसे किशोर व युवक हैं जिनकी उम्र 15 से 30 साल के बीच की है। इसके बाद 30 से 45 आयु वर्ग के 26 प्रतिशत लोग अब तक संक्रमित पाए गए हैं। इसके अलावा 45 से 60 साल तक के लोगों में संक्रमण दर लगभग 25 प्रतिशत रहे। वहीं इस बार पटना जिले में 60 साल से अधिक उम्र के सिर्फ 9 प्रतिशत बुजुर्ग ही संक्रमण की चपेट में आए हैं, जबकि 0 से 15 साल तक के 5 प्रतिशत तक के बच्चे इस संक्रमण की चपेट में आए हैं।
और बिहार के दो लाख से ज्यादा छात्राओं के लिए अच्छी खबर, सरकार बैंक अकाउंट में भेजेगी दस हजार रुपये। जी हाँ, वर्ष दो हजार इक्कीस के इंटर परीक्षा में प्रदेश भर से पाँच लाख चौबीस हजार एक सौ छप्पन छात्राएं सफल हुई थी। इनमें से तीन लाख दस हजार को प्रोत्साहन राशि मिल चुकी है। शेष दो लाख आठ हजार को मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना का लाभ इसीलिए नहीं मिल पाया है क्योंकि उनका आवेदन पोर्टल पर उपलब्ध नहीं हो पाए थे। अब शिक्षा विभाग प्रोत्साहन राशि से वंचित छात्राओं को जल्द योजना का लाभ दिलाने जा रहा है। राशि स्वीकृत के लिए वित्त विभाग को प्रस्ताव भेजा गया है। मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के तहत इंटर पास करने वाले अविवाहित छात्राओं को दस दस हजार रुपये देने का प्रावधान है। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने योजना से वंचित छात्राओं को राशि भुगतान की प्रक्रिया सुनिश्चित करने के लिए सभी जिला शिक्षा अधिकारियों को निर्देश दिया है। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।